नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल DCA पर। एक बहुत ही गंभीर मुद्दा आज मैं आपसे डिस्कस करने आया हूं। जैसे हम सभी बचपन से जब भी बड़े होते हैं, मतलब पढ़ते हैं, स्कूल जाते हैं, तो हम सभी को सिखाया जाता है कि देश के प्रति प्यार होना चाहिए, देश के प्रति जुनून होना चाहिए, देश की सेवा का संकल्प आपको लेना चाहिए। पर कहीं ना कहीं हमारा एजुकेशन सिस्टम हमें कुछ बनाए चाहे ना बनाए, लेकिन एक सच्चा देशभक्त जरूर बना देता है। लेकिन आज की ऐसी दशा देख करके मेरा मन कभी-कभी बहुत ज्यादा व्यथित होता है। आज मैं बात कर रहा हूं रेलवे की एनटीपीसी वैकेंसी की। हमारे देश का भविष्य कौन है? हमारे देश का युवा, जो किसी ना किसी सपने को लेकर के जी रहा है। कोई रेलवे में जाना चाहता है, कोई एसएससी में जाना चाहता है, कोई बिजनेसमैन बनना चाहता है, कोई कुछ करना चाहता है। सभी के अपने अपने सपने हैं और ये सपने हम आज से नहीं देखते हैं, ये सपने हम तब से देखते हैं जब हम स्कूल कॉलेजेस में होते हैं कि यार मैं ये काम करूंगा, या मैं इस नौकरी में जाऊंगा, या मैं ये काम करूंगा। लेकिन जब हम वापस धरातल पे आते हैं, जब हम एक्चुअल उस चीज की तैयारी पर आते हैं, तो हमारी सारी प्लानिंग धरी की धरी रह जाती है। हमारे देश में आज की डेट में वैकेंसी को लेकर के इतना बुरा हाल है, इतना बुरा हाल है कि ना तो वो कुछ करते बनता है, ना तो हम तैयारी कर, कर पा रहे होते हैं, ना ही हम तैयारी छोड़ पा रहे होते हैं। क्योंकि जैसे ही लगता है कि हमें तैयारी छोड़ देनी चाहिए, वैसे ही वैकेंसी आ जाती है। किसी वैकेंसी का 2018 में वैकेंसी आई थी, 2018-19 में, 4-5 साल बाद वैकेंसी आई, वो भी बहुत थोड़ी। आज सुबह ही मेरी बातचीत हो रही थी किसी से, तो वो कह रहे थे जब सरकार के पास वैकेंसी ही नहीं है तो सरकार क्यों आपको वैकेंसी होगी तो निकाल देगी सरकार। नहीं, ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है ऐसा। क्योंकि रेलवे जो है वो भारत का सबसे बड़ा एम्प्लॉयर है। भारत में जितनी भी कंपनियां काम कर रही हैं, जितनी भी सरकारी उपक्रम है, प्राइवेट उपक्रम है, उसमें सबसे ज्यादा अगर कर्मचारियों की संख्या है तो वो रेलवे में है। क्योंकि आज का तो है नहीं, जब बना था तब से लोग इसमें रिटायर हो रहे हैं, और रिटायर हो रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि हर साल रिटायर होते होंगे, और जब हर साल लोग रिटायर होते होंगे, हर साल जनसंख्या बढ़ रही है, हर साल रेलवे स्टेशनों की संख्या बढ़ रही है, हर साल ट्रेनों की संख्या बढ़ रही है, तो मैं ये कैसे मान लूं कि वैकेंसी क्रिएट नहीं हो रही। एक्चुअल में सरकार जिस तरीके से काम कर रही है, मैं खुले शब्दों में कह सकता हूं कि वो कॉस्ट कटिंग पे काम कर रही है। सरकार ये चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा पैसा बचाया जाए। क्यों बचाया जाए मुझे नहीं पता, लेकिन शायद अगर आप कुछ न्यूज़पेपर में देखें तो अभी कई सारी रेलवे बुरी दुर्घटनाएं हमें देखने को मिली।
अभी एक पेपर की न्यूज भी मुझे मिली थी कि लगभग डेढ़ लाख सेफ्टी कैटेगरी पोस्ट जो है वो वैकेंट है रेलवे में, और ये आरटीआई रिप्लाई में कहा है रेलवे ने। ज्यादा पुरानी न्यूज नहीं है, 18 जून 2024 की न्यूज है, फाइनेंशियल एक्सप्रेस की न्यूज है, मतलब ऐसा भी नहीं है कि छोटा मोटा पेपर हो उसकी न्यूज हो। और भी देखिए, आपको मैं दिखाऊं कि हमारे यहां रेलवे में एक कर्मचारी से चार-चार कर्मचारियों का काम लिया जा रहा है। शिफ्ट खत्म ही नहीं होती है, चलती रहती है, चलती रहती है, चलती रहती है। उसे पिछले कुछ वर्षों के दौरान बहुत ही गंभीर हादसे जो है वो हमें देखने को मिले। क्या है, एक यूनियन का दावा है कि कर्मचारियों की कमी की वजह से दुर्घटनाएं हो रही हैं। आरटीआई में भी खुलासा हुआ है, कर्मचारियों पर काम का बहुत ज्यादा बोझ है। सरकार क्या कर रही है कि जो है उन्हीं से काम चलाओ, और इसके पीछे सिर्फ सरकार जिम्मेदार है और कोई जिम्मेदार नहीं है। तो मैं आप सभी से गुजारिश करूंगा कि आप सभी भी ये जो ट्विटर कैंपेन है इसमें लगातार सपोर्ट करिए, लगातार साथ आइए, क्योंकि रेलवे मुझे ऐसा लगता है कि धक्के से ही चलता है। 2018 में भी धक्के लगा लगा कर वैकेंसी पूरी हुई। पहले फॉर्म भरने को लेकर के, फिर फॉर्म भरने के बाद वैकेंसी एक सीबीटी वन एग्जाम को लेकर के, फिर सीबीटी टू, सीबीटी वन का एग्जाम का रिजल्ट आया उसको लेकर के फिर धक्के लगाने पड़े हमें, काफ़ी दौड़ भाग करनी पड़ी, वीडियोस बनाने पड़े। फिर उसके बाद फिर जब सीबीटी टू का रिजल्ट आया, फिर ज्वाइनिंग वगैरह में काफ़ी लेट हुआ, तब जाके चार पाँच साल का ये प्रोसेस हो जाता है। और चार पाँच साल किसी भी ऐसे व्यक्ति के, भाई आप बता दो वैकेंसी हम नहीं देंगे, हम कुछ और तैयारी कर लेगा वो बंदा, कुछ कहीं और चला जाएगा। तो मेरी सरकार से हाथ जोड़ के विनती है कि सरकार आप दोनों जगह से, जैसे यहां पर कर्मचारियों पर बोझ है, वहां हमारे विद्यार्थियों पर बोझ है, तो इसमें भला किसी का नहीं। भाई जो काम चार आदमी मिलकर करते हैं वो काम चार आदमी से ही होगा। आप वहां पर कॉस्ट कटिंग लगा दें, आप वहां पर एक आदमी से दो दो शिफ्ट करवा लें, उसी को ज्यादा पैसा दे दें। भाई आप देखो अग्निवीर योजना क्यों लाई गई, मुझे बताओ आप क्यों लाई गई? सरकार के ऊपर सेना बोझ है, सेना का बोझ पेंशन का बहुत आ रहा है, जो आदमी रिटायर हो रहे हैं उनको लेकर के बड़ी परेशानी हो रही है। अग्निवीर योजना इसलिए लाई गई। उत्तर प्रदेश में भी कई सारे स्कूलों का विलय कर दिया जा रहा है क्योंकि वहां पर बच्चों की संख्या कम है। कई समय, काफी समय से वैकेंसी आई नहीं है। उत्तर प्रदेश में पिछली शिक्षक भर्ती मैं तो कहूंगा आई ही नहीं है पिछले जब से बाबा जी आए हैं। क्यों नहीं आई है? क्योंकि जो पद भरे गए थे उनहत्तर हजार में और अड़सठ हजार में, वो तो शिक्षा मित्रों के पद थे। नए पद का सृजन हुआ ही नहीं है। नए पदों का सृजन करने के बजाय वो खत्म कर दिए जा रहे हैं। यूपीपी की बड़ी भर्ती के बारे में आपने बात करी, उसका एग्जाम का हाल हम सबने देखा।
बाद में क्या हुआ, उस एग्जाम के दौरान पेपर में क्वेश्चन गलत निकल रहे हैं। मतलब इतना पेपर एजेंसी अलग, पेपर बांटने वाली एजेंसी अलग, दुनिया भर का ताम झाम, और पेपर में बेकार बेकार क्वेश्चन गलत निकल रहे हैं। यूपीपी की परीक्षा की बात कर रहा हूं। आरओ आर ए आर ओ का पेपर भगवान जाने कि कब होगा, वैसे दिसंबर में बोल रहे हैं कि होगा। यूपीपीसीएस जैसी परीक्षा में इनको सेंटर नहीं मिल रहे हैं, तब जाके ये दो दिन परीक्षा कराना है, उस पर भी स्टूडेंट बवाल कर रहा है। तो मतलब हो क्या रहा है? कभी-कभी इस देश की भक्ति जो है वो सालने लगती है कि चलो ठीक है, हमारा देश जैसा भी है हमारा है, हमारा है, हमारा है, हमारा है, लेकिन ऐसे कैसे आगे बढ़ेंगी चीजें? हम सबको कुछ ना कुछ करना होगा। आपको क्या लगता है क्या करना चाहिए? फैक्ट है, हर जगह फैक्ट है। सरकार हर जगह कर्मचारी विरोधी नजर आ रही है, और ऐसा नहीं कि इससे सरकार को नुकसान नहीं होगा। इस बार देखा गया उत्तर प्रदेश के चुनावों में, जो लोकसभा के चुनाव हुए उसमें देखा गया कि सरकार को नुकसान हुआ है। तो जिस चीज में सबका नुकसान है वो क्यों की जा रही है? मत करिए। फिलहाल आप सभी को क्या लगता है कमेंट में अपनी बात जरूर रखिएगा, और अगर मेरी कोई बात आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा। अभी के लिए इतना ही। Thank you so much.